इसके लिए यहाँ पर हम लोग जो देखिए स्टार्ट आइकन है तो स्टार्ट आइकन के ऊपर राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है, तो यहाँ से आपको ओपन करना पड़ेगा जो देखिए डिवाइस मैनेजर। जो देखिए यहाँ पर फाइनली डिवाइस मैनेजर ओपन हो चुका है। डब्ल्यू आई जेड जो देखिए ये है, तो देखिए ये है टोटली कॉमन। जो देखिए H D W W I Z, then उसके बाद आप ओपन बटन में क्लिक करिए। ओपन बटन में क्लिक करेंगे तो येस एंड नो का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर आपको येस बटन में क्लिक करना पड़ेगा। येस बटन में क्लिक करेंगे तो क्या होगा, सेम टू सेम ही विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगा। जो है यहाँ पर लैन से मैं कनेक्टेड हूँ, जो देखिए मेरा लैन कार्ड यहाँ पर शो करी है। सेम टू सेम यहाँ पर हम लोग ने जो अभी अभी यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट के M test loopback adapter यहाँ पर इंस्टॉलेशन किए थे, यहाँ पर आपके सामने शो करी है। तो देखिए अगर आप इसके बाद वाईफाई क्या है, अगर आप ब्लूटूथ से यूज करते हैं तो सब कुछ यहाँ पर नेटवर्क एडेप्टर के अंदर मिलेगा। तो हम लोग नेटवर्क एडेप्टर को एक्सपेंड करते हैं। एक्सपेंड करने के बाद ही यहाँ पर आपके सामने जो देखिए हम लोग ने अभी अभी जो एक loopback adapter को क्रिएट किए थे, जो देखिए माइक्रोसॉफ्ट के M test loopback adapter. तो जस्ट इसके ऊपर आप राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ welcome back friends, तो मैं बहुत दिन के बाद आप लोग के लिए फिर से windows 11 का ट्यूटोरियल लेकर आ चुका हूँ। सो आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, सो प्लीज इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिए। अगर आप एंड तक नहीं देखेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। सो आज का जो हम लोग टॉपिक देखेंगे windows 11 system में कैसे loopback adapter को इंस्टॉलेशन करते हैं, तो मैं आज आप लोग के लिए डिटेल्स में शेयर करूंगी। तो देखिए मैं यहाँ पर windows 11 यूज कर रहा हूँ। अगर आप Windows 10 यूज कर रहे हैं तो सेम टू सेम ही फॉर्मेट होगा, कुछ भी चेंजेस नहीं होगा। तो मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूं। तो चलिए हम लोग कैसे loopback adapter को इंस्टॉलेशन करते हैं windows 11 system में। इससे पहले अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते हैं तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। जब भी आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो आप ऑल में जरूर क्लिक करिए। देन उसके बाद हम लोग मूव करते हैं loopback adapter को कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे। अगर आप loopback adapter के बारे में जानते हैं तो ओके, अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आप लोग के लिए शॉर्ट में इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूं। तो देखिए यहां पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए loopback address is a special IP number 127.0.0.1 that is design for the software loopback interface of a machine. जो देखिए loopback एड्रेस का जो आईपी एड्रेस क्या है, जो देखिए 127.0.0.1। देन उसके बाद A loopback interface is a logical interface and it allow your to assign an IP address. जो देखिए लूपबैक एड्रेस को आप लॉजिकल इंटरफेस भी बोल सकते हैं एंड आपने जो लूपबैक एड्रेस क्रिएट किया है उसमें आप आईपी भी असाइन कर सकते हैं, आईपी असाइन कर सकते हैं, सबनेट मास्क असाइन कर सकते हैं, देन उसके बाद डिफॉल्ट गेटवे, देन डीएनएस भी आप असाइन कर सकते हैं, सब कुछ असाइन कर सकते हैं। सिस्टम से आप इजीली लूपबैक एड्रेस को पिंग भी कर पाएंगे। नहीं तो आप ऐसे भी बोल सकते हैं जो देखें the loopback adapter is a dummy network card that is use as a testing tool for virtual network environment where network access is not available or when you want to isolate your testing network from your main network. So I hope आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। अगर फिर भी कोई भी डाउट आ रही है, कुछ भी क्वेश्चन आ रही है तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं आप लोग के लिए जरूर हेल्प कर दूंगी। नहीं तो आप इसको टोटली स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं जो लूपबैक एड्रेस क्या है। देन उसके बाद हम लोग मूव करते हैं कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे। इसके लिए यहाँ पर हम लोग जो देखिए स्टार्ट आइकॉन है तो स्टार्ट आइकॉन के ऊपर राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है, तो यहाँ से आपको ओपन करना पड़ेगा जो देखिए डिवाइस मैनेजर। जो देखिए यहाँ पर फाइनली डिवाइस मैनेजर ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सिस्टम का जो भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन शो करी है, तो यहाँ पर हम लोग कोई भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे। तो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए फाइल, एक्शन, व्यू, हेल्प, यहाँ पर टैब दिखाई दे रही है। तो देखिए यहाँ पर आपको एक्शन टैब में क्लिक करना पड़ेगा। तो जस्ट यहाँ पर हम लोग एक्शन टैब में क्लिक करते हैं। एक्शन टैब में क्लिक करने के बाद यहाँ पर हेल्प ही दिखाई दे रही है और कुछ भी ऑप्शन नहीं है। तो देखिए अगर आपके केस में ऐसा दिखाई दे रही है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लीजिए, नहीं तो आप यहाँ पर स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस में आप एक बार थोड़ा सा इसको रिफ्रेश कर लीजिए। रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा वेट करिए, तो देन उसके बाद फिर से आप एक्शन बटन में क्लिक करिए। एक्शन बटन में क्लिक करने के बाद ही यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा ऑप्शन शो करिए। इससे पहले यहाँ पर हेल्प का ही ऑप्शन शो करी थी। तो देखिए यहाँ पर आपको जो देखिए ऐड ड्राइवर्स, देन उसके बाद scan for hardware changes, add legacy hardware, then उसके बाद डिवाइस एंड प्रिंटर का ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग just for add legacy hardware में हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए यहाँ पर एक विंडो ओपन हो चुका है, जो देखिए welcome to the add hardware wizard. अगर आप इस मेथड को अप्लाई करना नहीं चाहते हैं तो चलिए मैं आप लोग के लिए और भी एक मेथड शेयर करता हूँ। तो देखिए इसके लिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए सर्च का आइकॉन है, तो जस्ट यहाँ पर सर्च बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप टाइप करिए जो देखिए H D W W I Z, जो देखिए ये है। तो देखिए ये है टोटली कॉमन, जो देखिए H D W W I Z. Then उसके बाद आप ओपन बटन में क्लिक करिए। ओपन बटन में क्लिक करेंगे तो येस एंड नो का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर आपको येस बटन में क्लिक करना पड़ेगा। येस बटन में क्लिक करेंगे तो क्या होगा, सेम टू सेम ही विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगा। जो देखिए थोड़ी देर पहले यहाँ पर हम लोग ने जो ओपन किए थे, जो देखिए same to same window available है। तो आप ऐसे करके भी आप ओपन कर सकते हैं। तो चलिए मैंने आप लोग के लिए दोनों प्रोसेस दिखाई दिया हूँ, जो भी मेथड आपके लिए अच्छा लगता है आप उस मेथड को फॉलो कर सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए welcome to add hardware wizard. Then उसके बाद आप नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए दोनों ऑप्शन शो करिए, जो देखिए what do you want to wizard to do, जो देखिए यहाँ पर दोनों ऑप्शन है। जो देखिए दोनों ऑप्शन क्या है, जो देखिए search for and install the hardware automatically and second option है जो देखिए install the hardware that I manually select. जो देखिए यहाँ पर आपको सेकंड ऑप्शन को चूज करना पड़ेगा। जो देखिए ये है second option, install the hardware that I manually select from a list. Then उसके बाद आप नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए शो ऑल डिवाइस, जो देखिए यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे डिवाइस आपके सामने शो हो जाएगा। जो देखिए हार्डवेयर रिलेटेड भी यहाँ पर अवेलेबल है एंड सॉफ्टवेयर रिलेटेड भी यहाँ पर अवेलेबल है। तो यहाँ पर आपको चूज करना पड़ेगा जो देखिए नेटवर्क एडेप्टर कहाँ पर है, जो देखिए ये है नेटवर्क एडेप्टर, जस्ट इसके ऊपर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। देन उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन में क्लिक करना पड़ेगा। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए यहाँ पर मैन्युफैक्चरर है एंड यहाँ पर मॉडल है। तो देखिए मैन्युफैक्चरर में यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है। तो देखिए यहाँ पर इंटेल भी अवेलेबल है, माइक्रोसॉफ्ट भी अवेलेबल है, रियलटेक, बहुत सारा यहाँ पर मैन्युफैक्चरर अवेलेबल है। तो देखिए यहाँ पर आपको माइक्रोसॉफ्ट को चूज करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट का दोनों ऑप्शन है, जो देखिए एक है only Microsoft and second option है जो देखिए माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन। तो देखिए आपको कॉर्पोरेशन को चूज करना नहीं पड़ेगा, आपको माइक्रोसॉफ्ट को चूज करना पड़ेगा। माइक्रोसॉफ्ट को चूज करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए मॉडल दिखाई दे रही है। तो देखिए यहाँ से आपको थोड़ा सा फाइंड करना पड़ेगा। जो देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जो देखिए Microsoft K M test loopback adapter, जो देखिए ये है। तो जस्ट इसके ऊपर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट बटन में क्लिक करना पड़ेगा। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है जो देखिए to start installing your new hardware click next. अगर आप इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो इस हार्डवेयर को, तो आप नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। तो हम लोग इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो इसके लिए मैं नेक्स्ट बटन में क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट बटन में क्लिक करने के बाद इसका जो भी पैकेज है, है यहाँ पर ऑटोमेटिकली इंस्टॉलेशन हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर इंस्टॉलेशन भी सक्सेसफुली हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद हम लोग फिनिश बटन में क्लिक करते हैं। फिनिश बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी काम था डिवाइस मैनेजर का टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद हम लोग जो यहाँ पर loopback adapter जो क्रिएट किया है ये देखेंगे कैसे, कहाँ पर ये ऑप्शन शो होगा। तो इसके लिए आपको दोनों प्रोसेस है। तो देखिए आप डायरेक्टली कंट्रोल पैनल से भी आप ओपन कर सकते हैं, नहीं तो आप लोग के लिए शॉर्टकट मेथड भी शेयर कर देता हूँ। तो देखिए शॉर्टकट मेथड मैं पहले आप लोग के लिए शेयर करता हूँ। जो देखिए फर्स्ट आप विंडोज एंड आर बटन को प्रेस करिए। विंडोज आर आर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको एक कॉमन को टाइप करना पड़ेगा। जो देखिए कॉमन क्या है, जो देखिए N C P A dot C P L, जो देखिए ये है टोटली कॉमन। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो देखिए कॉमन क्या है N C P A dot C P L. Then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद आपके सिस्टम का जो भी यहाँ पर इंटरफेस है यहाँ पर आपके सामने शो हो जाएगा। जो देखिए मेरे केस में यहाँ पर लैन से मैं कनेक्टेड हूँ, जो देखिए मेरा लैन कार्ड यहाँ पर शो करी है। सेम टू सेम यहाँ पर हम लोग ने जो अभी अभी यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट के M test loopback adapter यहाँ पर इंस्टॉलेशन किए थे, यहाँ पर आपके सामने शो करी है। तो देखिए अगर आप इसके ऊपर आप डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो देखिए ऑल इंफॉर्मेशन आ जाएगा। जो देखिए आईपी वर्जन 4 का भी इंफॉर्मेशन है, आईपी वर्जन 6, देन उसके बाद मीडिया स्टेट, ड्यूरेशन, स्पीड, यहाँ पर ऑल इंफॉर्मेशन देख पाएंगे। अगर आप डिटेल्स में क्लिक करेंगे तो और भी डिटेल्स में देख पाएंगे, यहाँ पर ऑल इंफॉर्मेशन है। देन उसके बाद अगर आप यहाँ पर कोई भी कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं तो आप कस्टमाइजेशन भी कर पाएंगे। कस्टमाइजेशन कैसे कर पाएंगे, तो इसके लिए यहाँ पर आपको प्रॉपर्टीज में जाना पड़ेगा। प्रॉपर्टीज में जाने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए इंटरनेट प्रॉपर्टीज का ऑप्शन आ चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आईपी वर्जन 4 एंड यहाँ पर आईपी वर्जन 6 दोनों ही यहाँ पर अवेलेबल हैं। अगर आप आईपी वर्जन 6 को यूज करना नहीं चाहते हैं तो यहाँ से आप अनचेक भी कर सकते हैं, नहीं तो जो भी आप रहने दीजिए, कुछ भी चेंजेस मत करिए। तो यहाँ पर हम लोग आईपी वर्जन 4 को यूज करेंगे। तो जस्ट यहाँ पर हम लोग आईपी वर्जन 4 के ऊपर डबल क्लिक करते हैं। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने और भी एक न्यू विंडो ओपन हो चुका है। जो देखिए यहाँ पर दोनों ऑप्शन शो करी है, जो देखिए obtain and IP address automatically and यहाँ पर obtain DNS server address automatically. जो देखिए यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर एक आईपी एड्रेस मेंशन है, जो देखिए मैं आप लोग के लिए शेयर करना चाहता हूँ। तो देखिए अगर आप डिटेल्स में जाएंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिकली आईपी एड्रेस ले लिया है एंड यहाँ पर सबनेट मास्क भी ले लिया है। अगर आप चेंजेस करना चाहते हैं तो आप चेंजेस करने के लिए प्रॉपर्टीज में आइए। प्रॉपर्टीज में आने के बाद यहाँ पर टीसीपी आईपी वर्जन 4 के ऊपर क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर use the following IP address में क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपका सिस्टम यहाँ पर आप जो भी आईपी देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पर आईपी देता हूँ, जो देखिए one ninety two one sixty eight डॉट फाइव डॉट वन, तो मैं यहाँ पर आईपी देता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर मैं सबनेट मास्क ऑटोमेटिकली जो भी है वही लेना चाहता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर अगर आप डिफॉल्ट गेटवे देना चाहते हैं तो डिफॉल्ट गेटवे भी दे पाएंगे। देन उसके बाद यहाँ पर डीएनएस सर्वर भी अगर आप प्रोवाइड करना चाहते हैं तो प्रोवाइड कर सकते हैं। देन उसके बाद ऑल्टरनेट डीएनएस भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पर इसको स्किप कर रहा हूँ, जस्ट यहाँ पर मैं IP address and subnet mask को देता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर मैं ओके बटन में क्लिक करता हूँ। ओके बटन में क्लिक करने के बाद जस्ट पर इसको भी मैं ओके करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर अगर आप डिटेल्स में देखेंगे तो यहाँ पर प्रॉपरली यहाँ पर आईपी एड्रेस चेंज हो चुका है, जो हम लोग ने मैनुअली दिया है। जो देखिए 192.168.5.1, इससे पहले आईपी एड्रेस टोटली डिफरेंट था। देन उसके बाद हम लोग इसको पिंग करके भी देखते हैं, जो देखिए ये सक्सेसफुली वर्क करी है कि नहीं। तो चलिए इसके लिए मैं यहाँ पर विंडोज एंड आर को प्रेस करता हूँ, जो देखिए रन ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ सी एम डी, तो जस्ट यहाँ पर हम लोग सी एम डी को ओपन करते हैं। तो देखिए फाइनली यहाँ पर सी एम डी भी ओपन हो चुका है। देन उसके बाद मैं यहाँ पर पिंग करता हूँ, टाइप करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग ने जो आईपी एड्रेस दिए थे 192.168.5.1, जो देखिए ये है हम लोग ने जो आईपी एड्रेस दिए थे loopback adapter में। देन उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। जो देखिए यहाँ पर सक्सेसफुली यहाँ पर पिंग हो रही है, कोई भी पैकेट लॉस नहीं हुआ है। जो देखिए सेंट यहाँ पर 4 एंड रिसीव यहाँ पर 4, जो देखिए 0% लॉस। सो देखिए आप ऐसे करके कोई भी यहाँ पर loopback adapter को इंस्टॉलेशन कर पाएंगे Windows 10 नहीं तो Windows 11 system में। सेम टू सेम फॉर्मेट होगा, कुछ भी चेंजेस नहीं है। जो देखिए यह है फर्स्ट मेथड। अगर आप इस मेथड को अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आप इस मेथड को अप्लाई करना नहीं चाहते हैं तो आप लोग के लिए और भी एक मेथड है। तो चलिए इसके लिए फिर से आपको सीएमडी ओपन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर सीएमडी ओपन है, तो यहाँ पर थोड़ी देर पहले हम लोग ने जो एक कॉमन को अप्लाई किए थे, कॉमन क्या था, जो देखिए H D W W I Z, जो देखिए ये है टोटली कॉमन। तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो देखिए H D W W I Z. Then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर आपको येस बटन में क्लिक करना पड़ेगा। येस बटन में क्लिक करने के बाद सेम टू सेम विंडो आपके सामने आ चुका है, जो देखिए welcome to at hardware wizard. Then उसके बाद आपको यहाँ पर कोई भी और भी loopback adapter अगर आप क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद सेलेक्ट करिए सेकंड ऑप्शन को। देन उसके बाद यहाँ से आप नेटवर्क एडाप्टर को चूज करिए। देन उसके बाद नेक्स्ट बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको मैन्युफैक्चरर में यहाँ पर आपको माइक्रोसॉफ्ट चूज करना पड़ेगा। माइक्रोसॉफ्ट चूज करने के बाद यहाँ पर आपको जो देखिए माइक्रोसॉफ्ट के M test loopback adapter में जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जस्ट नेक्स्ट बटन में क्लिक करेंगे तो और भी एक लूप बैक क्रिएट हो जाएगा। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा जो कैसे हम लोग loopback adapter को इंस्टॉलेशन करते हैं windows 11 system में एंड Windows 10 system में, सेम टू सेम मेथड है। तो देखिए अगर आप इन फ्यूचर इस loopback adapter को इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं, जो देखिए हम लोग ने जो अभी अभी यहाँ पर इंस्टॉलेशन किए हैं, जो देखिए एक loopback adapter जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, अगर आप इसको इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो इंस्टॉलेशन कैसे करेंगे, तो चलिए इसके लिए मेथड थोड़ा सा चेंजेस है। तो देखिए इसके लिए आपको फिर से यहाँ पर स्टार्ट बटन के ऊपर राइट क्लिक करना पड़ेगा। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डिवाइस मैनेजर दिखाई दे रही है। जस्ट यहाँ पर आप डिवाइस मैनेजर में क्लिक करिए। डिवाइस मैनेजर में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है आपके system का जो भी इंफॉर्मेशन है, जो देखिए यहाँ पर डिस्प्ले क्या है, रैम क्या है, माउस क्या है, मॉनिटर क्या है, ऑल इंफॉर्मेशन शो करिए। तो देखिए ये ओनली नेटवर्क रिलेटेड ऑप्शन है। जो देखिए नेटवर्क रिलेटेड का ऑप्शन कहाँ पर है, जो देखिए नेटवर्क एडेप्टर, जो देखिए यहाँ पर आपके system में ईथरनेट क्या है, देन उसके बाद वाईफाई क्या है, अगर आप ब्लूटूथ से यूज करते हैं तो सब कुछ यहाँ पर नेटवर्क एडेप्टर के अंदर मिलेगा। तो हम लोग नेटवर्क एडेप्टर को एक्सपेंड करते हैं। एक्सपेंड करने के बाद ही यहाँ पर आपके सामने जो देखिए हम लोग ने अभी अभी जो एक loopback adapter को क्रिएट किए थे, जो देखिए माइक्रोसॉफ्ट के एम टेस्ट loopback adapter. तो जस्ट इसके ऊपर आप राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए तीनों ऑप्शन शो करिए, जो देखिए update driver, disable device and यहाँ पर इंस्टॉलेशन डिवाइस। अगर आप अपडेट करना चाहते हैं तो ड्राइवर को अपडेट भी कर पाएंगे। अगर आप डिसेबल करना चाहते हैं तो थोड़ी देर के थोड़ी देर के लिए तो आप डिसेबल भी कर पाएंगे। अगर आप सोच रहे हैं कि नहीं मैं यहाँ पर system से इंस्टॉलेशन करना चाहता हूं तो आप इसके लिए थर्ड ऑप्शन को चूज करिए। जो देखिए ये है थर्ड ऑप्शन। थर्ड ऑप्शन में क्लिक करने के बाद ही यहाँ पर आपके सामने जो देखिए यहाँ पर एक छोटा सा विंडो ओपन हो जाएगा। जो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक वार्निंग का मैसेज भी शो कर सकती है, जो देखिए you are about to uninstall this device from your system. तो देखिए अनइंस्टॉल का ऑप्शन है एंड यहाँ पर कैंसिल का ऑप्शन है। तो यहाँ पर हम लोग अनइंस्टॉलेशन करना चाहते हैं system से, तो देखिए इसके लिए जस्ट फॉर अनइंस्टॉल बटन में क्लिक कर दीजिए। अनइंस्टॉलेशन बटन में क्लिक करने के बाद ही यहाँ से जो देखिए सक्सेसफुली यहाँ पर जो हम लोग ने loopback adapter क्रिएट किए थे वो system से अनइंस्टॉल हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। बहुत सारा लूपबैक को क्रिएट कर सकते हैं Windows 10 system में, नहीं तो Windows 11 system में। अगर आप और भी डिटेल्स में देखना चाहते हैं तो, तो इसके लिए आप विंडोज एंड आर बटन को प्रेस करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एक कमांड अप्लाई करना पड़ेगा, जो देखिए कमांड है, जो देखिए N C P A dot C P L. Then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए सक्सेसफुली यह सभी इंस्टॉलेशन हो चुका है। तो देखिए अगर आप इस कमांड को अप्लाई करना नहीं चाहते हैं तो चलिए मैं आप लोग के लिए और भी एक ऑप्शन दिखाई देता हूं। तो इसके लिए आपको कंट्रोल पैनल को ओपन करना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ से कंट्रोल पैनल को ओपन करता हूं। देन उसके बाद यहाँ पर आपको नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर में क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए चेंज एडाप्टर सेटिंग्स का ऑप्शन है, जो देखिए जस्ट यहाँ पर आप चेंज एडाप्टर सेटिंग्स में क्लिक करेंगे तो जो देखिए सेम टू सेम यहाँ पर भी आ चुके हैं। जो देखिए आप ऐसे करके भी देख सकते हैं। जो देखिए बहुत सारा मेथड मैंने आप लोग के लिए शेयर कर दिया है एंड कैसे वेरीफाई करते हैं एंड कैसे वर्क करती है एंड अगर आप इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे वो भी मैंने मेथड शेयर कर दिया है। आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। फिर भी कोई भी डाउट आ रही है, कुछ भी क्वेश्चन आ रही है, नहीं तो कुछ एरर आ रही है तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं आप लोग के लिए जरूर हेल्प कर दूंगी। Same to same method Windows 10 में भी आपको अप्लाई करना। अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। तो यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and interview question answer भी मिल जाएगा। आप अगर आप लोग windows 11 के ऊपर डिटेल्स में ट्यूटोरियल जानना चाहते हैं तो डायरेक्टली आप प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में जाने के बाद यहाँ पर मैंने एक प्लेलिस्ट क्रिएट किया है जो देखिए windows 11 का ऑलमोस्ट 62 वीडियोस यहाँ पर अवेलेबल है एंड यहाँ पर हिडन फीचर्स भी यहाँ पर अवेलेबल है। एंड अगर आप अदर्स नेटवर्किंग का ट्यूटोरियल देखना चाहते हैं तो राउटर, स्विच, फायरवॉल, देन उसके बाद विंडोज सर्वर, नहीं तो यहाँ पर इंटरव्यू क्वेश्चन आंसर एंड यहाँ पर अगर आप क्लाउड का भी देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। एंड यहाँ पर पाइथन नेटवर्क ऑटोमेशन भी यहाँ पर अवेलेबल है। अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो यहाँ पर A to Z information available है, आप लोग देख सकते हैं। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा जो कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं loopback adapter को Windows 10 नहीं तो Windows 11 system में। आई थिंक आप लोग जानते ही होंगे जो networking guruji नाम से एक फेसबुक का पेज है एंड ट्विटर का भी पेज है। अगर आपने फॉलो नहीं किया होगा तो आप जरूर फॉलो कर लीजिए। तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका भी लिंक दे दूंगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। सो आने वाले दिन में हम लोग और भी एडवांस टू एडवांस नेटवर्किंग ट्यूटोरियल में जरूर आप लोग को ले लेकर जाऊंगी। सो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। इसके साथ फेसबुक एंड ट्विटर का भी पेज, इसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.